क्या उन्नाव रेप केस को लेकर विपक्ष का प्रदर्शन सिर्फ एक नाटक है उन्नाव रेप मामले के खिलाफ प्रदर्शन कर क्यों ट्रोल हुई जिया बच्चन उत्रप्रदेश में उन्नावरे पीडिता के सड़क खास्से के बाद मामले ने सियासी तूल पकड़ लिया है सड़क से लेकर संसत तक बवाल मचा हुआ है देश भर में पीडिता को न्याय दिलाने के लिए प्रोटेस्ट हो रहा है इसी क्रम में दिल्ली में भी SP और TMC के नेताओं ने एक प्रोटेस्ट किया इस प्रोटेस्ट का हिस्सा बॉलिवूड एक्ट्रेस और SP सांसत जयाबच्चन भी थी मगर प्रोटेस्ट के दौरां की उनकी एक फोटो को लेकर सोशल मीडिया में विवात खड़ा हो गया है दरसल सोशल मीडिया पर जो तस्वीर वाइरल हो रही है उसमें जयाबच्चन प्रोटेस्ट के दौरां हसते दिखाई दे रही है इस तस्वीर के वाइरल होते ही जय बच्चन पर यूजर्स ने गुसा निकालना शुरू कर दिया है जय बच्चन की इसी तस्वीर को लेकर उन्हें ट्रोल किया जा रहा है दिवचस बाग तो ये है कि इस प्रोटेस्ट में शामिल बाकी नेता भी हसते दिखाई दे रहा है बेहत समवेननशील मुद्दे पर एक रेप पिड़ेता को नियाए दिलाने के लिए हुए इस प्रोटेस्ट में जय बच्चन को हसते देखना यूजर्स को अच्छा नहीं लग रहा है फिर क्या था ट्विटर यूजर्स ने जय बच्चन पर अपनी नाराज की जाहि कर दे कुछ ने तो इस प्रदर्शन की गंभीरता पर ही सवाल उठा दिये एक यूजर्स ने लिखा न्याय नहीं ये सिर्फ इनका पॉलिटिकल प्रोपगेंडा है एक दूसरे यूजर्स ने लिखा जय मैडम किस जोग पर हस रही है पनामा याद आ गया क्या एक यूजर्स ने तो यहां तक कह दिया जय बच्चन विरोध करने की नौटंकी कर रही है एक ने प्रोटेस्ट की तस्वीर पर नराज की जताते हुए लिखा ये प्रोटेस्ट है कि पीडिता की कार को बीते 28 जुलाई को एक ट्रक ने टक कर मार दी थी इस हाथ से में पीडिता की मौसी और चौची की मौत हो गई जबकि पीडिता और उनके वकिल की जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे है जो जानकारी सामने आ रही है उसके मौताबिक पीडिता की हालत जसकी तस्बनी हुई है ऐसे में प्रदर्शन के दौरान नेताओं का हसना मामले के प्रती उनकी समवेदन हिंता बताने के लिए काफी है इंडिया न्यूज वायरूट की रिपोर्ट